आज Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
हेलो दोस्तों, आइए देखते हैं एक प्रश्न। दिखाइए कि परवलय y स्क्वायर बराबर चार ए एक्स और एक्स स्क्वायर बराबर चार ए वाई का मूल बिंदु पर प्रतिच्छेद कोण पाई बटा दो है। तो देखिए, अब y स्क्वायर बराबर चार ए एक्स वाला कौन सा परवलय होता है? ये वाला। ये है y स्क्वायर बराबर चार ए एक्स वाला परवलय। और ये कौन सा परवलय है? एक्स स्क्वायर बराबर चार ए वाई वाला। ठीक है, तो इन्होंने कहा है कि मूल बिंदु पर, ठीक है, इनके शीर्ष ही मूल बिंदु पर होते हैं। तो ये मूल बिंदु पर जहां ये काटते हैं वहां पर इनका जो प्रतिच्छेद कोण होता है वो कितना होता है? नब्बे डिग्री होता है। तो अब देखिए इसका क्या मतलब है, अभी मैं यहाँ पर बताता हूँ आपको। सबसे पहले तो हम इस परवलय की ढाल निकालेंगे और वो हम कैसे निकालेंगे? D y by D x से। और इस ढाल को हम मूल बिंदु पर निकालेंगे जीरो जीरो पर, जो कि किसके बराबर होगा? एम वन के बराबर होगा। इसी तरह से हम इसकी भी ढाल निकालेंगे d y by D x की, और इसको भी हम किस बिंदु पर निकालेंगे? जीरो जीरो पर निकालेंगे। तो ये किसके बराबर होगा? एम टू के बराबर होगा। ठीक है, तो अब देखते हैं कि क्या होता है। तो देखिए वाई स्क्वायर बराबर क्या है हमारे पास? चार ए एक्स, ठीक है, और एक्स स्क्वायर बराबर है चार ए वाई। ठीक है, तो अब हम क्या करेंगे, इसको हम मान लेते हैं समीकरण एक और इसको हम मान लेते हैं समीकरण दो। तो समीकरण एक का अवकलन से, समीकरण एक का अवकलन से बताइए क्या आ जाएगा? वाई स्क्वायर का अवकलन हो जाएगा दो y d y by d x बराबर क्या होगा? चार ए, एक्स का अवकलन तो एक हो जाएगा। तो यहाँ से d y by d x किसके बराबर आ जाएगा? चार ए बटे में दो वाई। ठीक है, इसका मतलब हम ये भी कह सकते हैं कि d y by d x क्या हो जाएगा? दो ए बटे में वाई। ठीक है, अब हम क्या करेंगे, d y by d x को कौन से बिंदु पर निकालेंगे? मूल बिंदु पर, यानी जीरो जीरो पर। तो जब x और y की जगह पे जीरो रखेंगे तो ये क्या हो जाएगा? दो ए बटे में जीरो, यानी कि ये क्या हो जाएगा? अनंत। ठीक है, यानी कि अपरिभाषित, क्योंकि अनंत का मान तो अपरिभाषित होता है, हमें तो पता नहीं होता क्या होता है, तो इसका इसका मान तो हो जाएगा अनंत। ठीक है, अब इसके बाद अगला क्या है हमारे पास यहाँ पे, एक्स स्क्वायर बराबर चार ए वाई, तो इसका भी हम अवकलन कर देते हैं समीकरण दो के अवकलन से।
तो बताइए क्या आ जाएगा? समीकरण दो के अवकलन से। तो ये हमारे पास आएगा एक्स स्क्वायर बराबर चार ए वाई तो एक्स स्क्वायर का हो जाएगा दो एक्स और चार ए, ठीक है, और y का क्या हो जाएगा d y by d x, ठीक है। तो यहाँ से अगर मैं d y by d x का मान निकालूं तो ये किसके बराबर आएगा, दो एक्स बटे में चार ए के बराबर, यानी कि x बटे में दो ए के बराबर आ जाएगा, ठीक है। तो अगर d y by d x का मान किसके बराबर आ जाएगा, ये बराबर आ जाएगा ज़ीरो ज़ीरो पर, है ना, क्योंकि हमें तो मूल बिंदु पर निकालना है। तो देखिए x की जगह पे ज़ीरो रखेंगे तो ज़ीरो बटे में दो ए, ज़ीरो को किसी से भी भाग दें तो वो क्या आ जाता है, ज़ीरो आ जाता है, ठीक है। अब इसका मतलब क्या है, ये तो हमारी प्रवणता है m2 की, ठीक है, और ये हमारी प्रवणता है m1, यानी कि अगर हम मूल बिंदु पर दो स्पर्श रेखाएँ खींचें, एक तो इस परवलय के लिए और एक इस परवलय के लिए, तो वो कुछ और नहीं बल्कि क्या होंगी, वो x अक्ष होगी, ठीक है, और y अक्ष होगी। X अक्ष और y अक्ष ही इनकी क्या है, स्पर्श रेखा की स्पर्श रेखा है। और स्पर्श रेखा की प्रवणता यहाँ पर क्या आ रही है, क्योंकि देखिए जब प्रवणता जो है ज़ीरो होती है तो वो किसका समीकरण होता है, बताइए। प्रवणता अगर ज़ीरो है तो वो y बराबर ज़ीरो है, यानी कि y बराबर ज़ीरो का मतलब क्या हो गया, ये x अक्ष का समीकरण हो गया, ठीक है। तो ये तो हो जाएगा आपका x अक्ष, ठीक। और दूसरा कि जब प्रवणता अनंत आ रही है, इसका मतलब क्या है कि ये किसका समीकरण है, ये y अक्ष का समीकरण है, जिसका समीकरण क्या होता है, x बराबर ज़ीरो, ठीक है। तो इसका मतलब एक तो x अक्ष है और एक y अक्ष है, जो इन दोनों की स्पर्श रेखाएँ हैं। और आपको ये भी पता है कि x अक्ष और y अक्ष के बीच में कोण कितना होता है, 90 डिग्री का कोण होता है। इसका मतलब ये दोनों एक दूसरे को कौन से कोण पर प्रतिच्छेद करते हैं, पाई बाई टू पर प्रतिच्छेद करते हैं। तो हम यहाँ पर लिखेंगे चूंकि वक्र, चूंकि वक्र फर्स्ट की जो स्पर्शी है, स्पर्शी y अक्ष है, ठीक है, और वक्र सेकंड यानी दूसरे वक्र की स्पर्शी जो है वो x अक्ष है, ठीक है। और हम जानते हैं, हम जानते हैं कि, हम जानते हैं कि x अक्ष जो होता है वो क्या होता है, लंब होता है y अक्ष पर, ठीक है। इसका मतलब ये जो दोनों वक्र हैं ये मूल बिंदु पर इनका जो प्रतिच्छेद कोण है, अतः ज़ीरो ज़ीरो पर, यानी मूल बिंदु पर वक्र फ़र्स्ट व सेकंड का प्रतिच्छेद कोण प्रतिच्छेद कोण कितना है? पाई बाई टू है। ठीक है, यही हमें सिद्ध करना था।
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET I I T JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।